तो दोस्तों सिर्वें बात करने वाले Jubilent Foodworks Limited company के बारे में और हम इहापर करेंगे Jubilent Foodworks का weekly analysis के अब next week के लिए कौन से मुटनले लेखना है जो में Jubilent Foodworks के लिए ध्यान में रखना है और उसके accordingly क्या possible price action and हमें यहाँ पर जो है वो stock के levels देखने को मिलेंगे अब देखो दोस्वा बात अकरम करें यहाँ पर jubilant foodworks की तो jubilant foodworks के अंदर भी clearly हमें यहाँ पर जो है वो overall market के साथ full weakness and गिरावर्ट देखने को मिल रही है इतना काफी नहीं था तो यहाँ पर IT department की side से jubilant foodworks के उपर something around हमें 216 करूर रुपीज के अराउंड की एक tax notice भी आती हुई यहाँ पर देखने को मिली है no doubt company उसको सामने rectify करने के लिए अपिल करेगी बट कही ना कहीं एक थोड़ा सा negative trigger यहाँ पर जो है वो बनता है अब counter ने 650 के support को break कर दिया 620 के support को break कर दिया and 680 के भी support को break कर दिया है तो view है negative अब next support इसका 560 रुपीज पर आपको देखने को यहाँ पर आराम से मिल जाएगा